अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही क्रिस्पी करारे एकदम न्यू स्टाइल में अफ़गानी paratha की रेसिपी, जो जायके में इतने लाजवाब और इतने क्रिस्पी और बहुत ही यूनिक स्टाइल में बनने वाले हैं। उसके लिए आपने रेसिपी को पूरा देखना है कि इसमें हम किस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे और कौन सी चीज़ें इसके अंदर डलेंगी और इतने क्रिस्पी कैसे बनेंगे। तो अगर वीडियो ज़रा भी आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, साथ में जो बेल का आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। उसी से मेरी हर न्यू वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने को मिलेगी। तो चलते हैं बनाते हैं अपने अफ़गानी paratha की रेसिपी। ये देखिए जी, पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम डो रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने 1 कप मैदा ले लिया। मैदे को हम छान लेंगे, बिना छाने हम मैदे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और साथ ही 1 कप मैंने गंदम का आटा ले लिया, जो जिससे हम घर में रोटी बनाते हैं ना, वही आटा हम लेंगे। दोनों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर हाफ टी स्पून जितना मैं नमक डालूंगी, हाफ टी स्पून ही इसके अंदर मैं ज़ीरा डालूंगी साबुत वाला, और थोड़ा थोड़ा इसके अंदर पानी डालकर हमने इसकी एक डो सी बना लेनी है। जैसे हम घर में आटा गूंदते हैं रोटी बनाने के लिए, वैसा ही इसको हमने गूंदना है अच्छी तरह। और इसको और भी ज़्यादा क्रिस्पी करारा करने के लिए इसके अंदर मैं 2 से 3 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल के डालूंगी। अच्छी तरह हमने गूंदना, जितना हमारा आटा अच्छी तरह गूंदा होगा हमारे पराठे उतने ही क्रिस्पी करारे, उतने ही अच्छे बनेंगे। ये देखिए जी, अच्छी तरह मैंने अपने आटे को गूंद लेना है, आपने भी इसी तरह ही गूंदना है। ये देखिए, इतना ही आपने सॉफ्ट रखना है। अब इसको हम कोई ढक्कन देकर या कपड़ा ऊपर देखकर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप को। आटे को हमने रेस्ट पे रख लिया। ये मैंने 2 अदद बड़े वाले आलू लिए थे, बॉईल कर लिया था, इनको मैश भी कर लिया था। अनारदाना डालूंगी इसके अंदर 1 टेबल स्पून, अजवाइन डालूंगी 1/4 teaspoon. छोटा सा मैंने एक प्याज लिया था जिसको मैंने छोटे छोटे क्यूब में कट कर लिया था, वो डालेंगे। हरी मिर्चें डालूंगी छोटी छोटी कटी हुई। अगर आप बच्चों के लिए बना ले रहे हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। हाफ टी स्पून इसके अंदर मैं सुरख मिर्च का पाउडर डालूंगी, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालूंगी, हाफ टी स्पून ही इसके अंदर मैं नमक डालूंगी, 1 teaspoon इसके अंदर सूखा धनिया का पाउडर डालूंगी, 1 teaspoon चिली फ्लेक्स डालूंगी और खूब सारा मैं इसके अंदर हरा धनिया कटा हुआ डालूंगी और 2 से 3 टेबल स्पून इसके अंदर मैं कुकिंग ऑयल के डालूंगी। हाथ के साथ अच्छी तरह हमने इसको मिक्स कर लेना है।
और जो मोटे वाले आलू अंदर रह गए हैं उनको हाथ के साथ अच्छी तरह हम मैश कर लेंगे। ये देखिए जी, अफ़गानी paratha की स्टफिंग रेडी है। अब जो हमने आटा रेस्ट पे रखा था उसका एक छोटा सा पेड़ा बना लेंगे। ज़्यादा बड़े वाला हम पेड़ा नहीं बनाएंगे, छोटे वाला बनाना है। इस तरह हाथ के साथ पेड़ा बना लें, बस इतना सा ही बनाएंगे। इसको थोड़ा सा हम मैदा लगाएंगे और इसकी एक छोटी सी प्यारी सी पतली सी रोटी बेलनी है, ज़्यादा मोटे वाली नहीं बेलेंगे। ये सारी टिप्स आपने ध्यान से देखनी है क्योंकि ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं जिनसे रेसिपी हमारी अच्छी बन के रेडी होती है। बेलन के साथ अच्छी तरह हमने बेल लेनी है रोटी अपनी। और वीडियो को पूरा देखा करें, बिना स्किप करें। जब आप वीडियो को स्किप करके देखते हैं तो बहुत सारी चीज़ें अंदर से मिस हो जाती हैं। जब हम घर में रेसिपी बनाते हैं तो हमारी रेसिपी ज़रा भी अच्छी नहीं बनती, इसलिए रेसिपी को पूरा देखा करें। रोटी हमारी बिल गई है। इसके ऊपर मैंने 1 टेबलस्पून भरकर कुकिंग ऑयल का डाल लिया। हाथ के साथ पूरी रोटी पे हम फैला लेंगे। थोड़ा सा ऊपर मैदा डस्ट करेंगे। जो स्टफिंग हमने आलू की बना कर रखी है वो सेंटर में रखेंगे और चारों साइडों से अच्छी तरह इसको फोल्ड कर देंगे। इस तरह अच्छी तरह हम फोल्ड करेंगे। आप किसी भी शेप के बना सकते हैं, इस तरह भी बना सकते हैं या फिर ट्रायंगल जो शेप होती है उसी तरह भी अफ़गानी paratha बना सकते हैं। लेकिन ये आसान तरीका है, ये हर कोई बना सकता है, इसलिए मैं आपको इसी तरीके से बना के दिखा रही हूँ। आप इसको हाथ के साथ फ्लैट कर लें या फिर बेलन के साथ, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा इस तरह हल्के हाथों से ही कीजिएगा। बेलन के साथ फटने का भी ख़तरा होगा, कहीं हमारा paratha फट ना जाए। अब मैंने फ्राई पैन लिया है, उसके अंदर मैं कुकिंग ऑयल डालूंगी। कुकिंग ऑयल हल्का सा गर्म होगा तो अपना paratha हम इसके अंदर रखेंगे। ये देखिए जी, paratha मैंने रख दिया मीडियम लो फ्लेम पे। इसको हमने 3 से 4 मिनट तक पकाना है। हाई फ्लेम पे नहीं पकाएंगे, मीडियम लो फ्लेम पे पकाएंगे। इसी पॉइंट पे अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, दोस्तों में फैमिलीज़ में शेयर भी कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में भी ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है, बहुत ज़्यादा खुशी भी होती है। किस किस कंट्री से मेरी वीडियो को वॉच करते हैं वो भी बताइएगा ताकि मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा कर सकूं। दूसरी साइड पे भी मैंने कुकिंग ऑयल लगा लिया है, इसकी साइड चेंज करेंगे। इसी तरह हम अल्टा पल्टा करके इसके ऊपर कुकिंग ऑयल लगा के इसको पका लेंगे मीडियम लो फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे आपने बिल्कुल नहीं पकाना, नहीं तो ऊपर से ये पक जाएंगे, अंदर से ये कच्चे रहेंगे। इसलिए कोशिश कीजिएगा मीडियम लो फ्लेम पे ही पकाइएगा। ज़्यादा हमने इसको डार्क ब्राउन वाला कलर नहीं देना, लाइट ब्राउन ही इसके ऊपर कलर लाएंगे ताकि हमारा देखने में भी प्यारा लगे और खाने में भी ये टेस्टी सुपर करारा सा लगेगा इंशाल्लाह।
ये देखिए जी, paratha हमारा बिल्कुल रेडी है। इसको बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया, बस इतना ही कलर हमें चाहिए, इससे ज़्यादा हमने ब्राउन नहीं करना। अब इसको हमने पिज़्ज़ा कटर के साथ अच्छी तरह कट कर लेंगे। 4 इसके हम बाइट्स बना लेंगे। इसको आप दही वाला जो रायता होता है उसके साथ या फिर ऐसे भी अचार चटनी के साथ, जिसके साथ भी खाएंगे, बहुत ही क्रिस्पी करारे और बहुत ही कमाल के टेस्ट में बन के रेडी होंगे। आप कुछ भी नाश्ते में हटकर और कुछ ख़ास बनाना चाहते हैं तो मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ ये वाले पराठे ज़रूर बनाइएगा। ये वाले बनाएंगे तो बच्चे बड़े बेहद पसंद करेंगे। बच्चों को बनाकर देंगे, बच्चों को लंच बॉक्स में बना के दें या फिर हस्बैंड को लंच में बना के भेज सकते हैं। यकीन माने सारे बेहद पसंद करेंगे। अगर मेहमानों के आगे बना के रखेंगे तो मेहमान रेसिपी पूछे बिना कभी भी नहीं जाएंगे। बहुत ही कमाल के पराठे हैं, मेरे कहने पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए जी, एक प्यारा सा प्लेटर मैंने बना के रेडी कर लिया है। बहुत ही कमाल का ये प्लेटर है, इंशाल्लाह जिसके आगे भी बना के रखेंगे बेहद ये पसंद करेंगे। इसी के साथ उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपीज बहुत पसंद आ रही हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आ रही है तो प्लीज़ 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 फटाफट से ZauqeTuaam channel को सब्सक्राइब कर दें। साथ में जो बेल का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, उसी से मेरी हर न्यू वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने को मिलेगी। दोस्तों में, फैमिलीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी शेयर किया करें, लाइक किया करें, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है, बहुत ज़्यादा खुशी भी होती है। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।